जास्मीन बसीन वर्सेस निक्की तंबोली इनके फाइट में वापे सिधार शुकला ने बड़ा स्टैंड लिया था और बोला था कि ये जो फाइट है ये ड्रॉ होनी चाहिए लेकिन इस पर सिधार शुकला को लताड लगाई है सल्मान खान ने क्या हुआ है इस वीडियो में मैं आपको बताना चाहूँगा मैं हूं मंदार और आप देख रहे है आक्ट राइडर्स बात की जाए तो एक टास्क वा था आपको यह दे शायद ग्लास दिये थे तीन लड़कियों को और उसमें वहापे निकी के ग्लास गिराये थे वहापे लेकिन एंड तक वहापर जास्मीन के हाथ में ग्लास था और उसमें वहापे वो ड्रिंग था लेकिन उसके बावजूद वहापर सिधार शुकला ने निकी तंबोली को जिताया था क्योंकि उसके साथ अनफैरनेस कुछ तो हुआ था तो वहापर सल्मान खान ने सीधा सवा पूछाए वहापे सिधार शुकला को कि देखो वाई अगर वहापे जास्मीन वसीन के ग्लास में पानी होने के बावजुद वो हारती है और यहापर उनके पास बाल्स होने के बावजुद उनके बास्केट में बाल्स होने के बावजुद वो हारती है तो फिर ये किस तरी के का नयाय हुआ तो ये वहाँ पर सीधा सावार पूछा है वापे सिधार शुकला से अब सिधार शुकला इस पर क्या जवाब देंगे ये दिल्चस्प रहेगा क्योंकि सिधार शुकला ने हर बार निक्की के लिए श्टैन लिया है और उस वक्द भी वहाँ पर कुछ न कु कहना आप इसे किस तरिके से देखते हो कमेंट सेक्षनन आप ही का आइ कमेंट सेक्षनन में कमेंट करके जरूर बताना इस पर जो भी बड़ी खमर आएगी मैं मंदार आकट राइडर्स केँज़री आपके पास जरूर पहुंचाँँगा तो जल से जल चानल आक्ट राइडर्स को सब्सक्राइब करें और देखते रहिए आक्ट राइडर्स धन्यवाद